ओम शांति। आज प्यारे Bapdada के 18 जनवरी 1980 के अव्यक्त मधुर महावाक्यों पर मनन चिंतन करते हैं। आज के Murli का विषय है स्मृति दिवस पर Bapdada की बच्चों के प्रति शिक्षाएं। मैं ब्रह्मा कुमारी उषा बहन माउंट आबू से और हमारे साथ हमारे वरिष्ठ भ्राता आदरणीय बृजमोहन भाई जी है। आज स्मृति दिवस के स्मृति स्वरूप अर्थात समर्थ स्वरूप बच्चों को देखकर Bapdada भी सदा समर्थ भव का वरदान दे रहे हैं। जैसे आज के इस स्मृति दिवस पर स्वतः स्मृति स्वरूप रहे हो, एक ही लगन में मगन, एक बाप दूसरा न कोई, ऐसे सहज योगी निरंतर योगयुक्त जीवन मुक्त फरिश्ता स्वरूप सदा भव। आज के दिन सभी बच्चों का चार्ट बाप समान अव्यक्त वतनवासी सदा स्नेही लवलीन अवस्था का रहा। ऐसे ही बाप समान न्यारे और सदा प्यारे भव।
इससे पता लगता है कि बाबा जो निरंतर योग कहते हैं, तो निरंतर योग लगाने का अगर एक शब्द कहें वो है स्मृति।
हम्म।
हमको जिस चीज़ की स्मृति रहती है ऑटोमेटिकली हमारे मन के संकल्प भी उसी के अनुसार चलते हैं, बाकी सारा बोलना करना कर्म व्यवहार संबंध उस तरह चलता है।
हम्म, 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 हम्म।
और स्मृति बदली तो उसके साथ सारा कुछ बदल जाता है। तो बाबा ने एग्जाम्पल दिया। बाबा तो हमको हमेशा कहते हैं सदा स्मृति स्वरूप रहो, स्मृति स्वरूप रहोगे तो समर्थी स्वरूप रहोगे।
हम्म। हम्म। समर्थ स्वरूप आए।
लेकिन ये भी देखेंगे कि हर स्मृति दिवस को ही बाबा ने स्मृति समर्थी दिवस कहा है, अर्थात स्मृति पर ही समर्थी है।
हम्म। हम्म।
अब 18 जनवरी को सारे बच्चों को, खास तौर पे जिन्होंने ब्रह्मा बाबा को साकार में देखा हुआ है या जिन्होंने ब्रह्मा बाबा को व्यक्त रूप में समझा है, तो वो सारा दिन अव्यक्त वतन में रहते हैं।
हम्म, हम्म। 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 रहते हैं, हाँ।
हाँ, शरीर, शरीर से हम यहाँ हैं, लेकिन हमें पक्का पता है कि आज हमारे उस अव्यक्त बाप का जन्मदिन है और अव्यक्त बाप कहाँ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो नेचुरली हम बाकी सारा काम यहाँ करते हैं, क्लास भी करते हैं, योग भी करते हैं, कुछ भोजन भी करते हैं।
अव्यक्त
लेकिन क्योंकि हमारे बाप का जन्मदिन है तो हम स्मृति रखते हैं।
स्मृति से। हम्म।
किसी का लौकिक भी जन्मदिन होता है, सारे कार्य करता है, तो जन्मदिन की विशेष स्मृति तो रहती है ना।
रहती है, रहती।
अब बाबा ने कहा सारे बच्चों का खुद बाबा कह रहे हैं कि सब आप आज के दिन अव्यक्त वतन में पहुंचे हुए थे।
हम्म।
अगर इसी प्रकार की स्मृति हर रोज रखो तो तुम सदा समर्थी स्वरूप सदा योग युक्त रह सकते हो।
रोज रखे, हाँ, रह सकते हैं। तो बाबा कहे ऐसे ही बाप समान न्यारे और प्यारे भव।
हाँ।
चारों ओर के बच्चों का आज के समर्थी दिवस पर बाप को प्रत्यक्ष करने का एक ही दृढ़ संकल्प अभी भी बाप के पास पहुंच रहा है।
हाँ। हाँ।
सब बच्चे अपने एक ही उमंग उल्लास के संकल्प से देश व विदेश में सेवा की स्टेज पर कोई मन से कोई तन से उपस्थित है। यहाँ होते भी Bapdada के सामने सभी बच्चों की सेवा के उमंग उत्साह भरे चेहरे सामने हैं। Bapdada को वर्ल्ड का चक्कर लगाने में कितना समय लगता है? जितने में आप लोग साइंस के साधनों, टीवी व रेडियो द्वारा स्विच ऑन कर सुनते हो व देखते हो, इतने समय में Bapdada वर्ल्ड का चक्कर लगाते हैं।
अब इसमें दो बातें आ गई।
हम्म।
पहले तो बाबा ने हमारी उस दिन की जो अवस्था रहती है सूक्ष्म लोक की, उसका उसका फायदा बताया।
हम्म। हम्म।
फिर बाबा हमारे संकल्प देख रहे हैं कि आज के दिन बच्चे बाप को तो याद करते हैं, लेकिन हर एक के मन में संकल्प क्या है कि हम बाप को प्रत्यक्ष करें, बाप को प्रत्यक्ष करें और उसी अनुसार सेवा करें।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो बाबा कहते हैं ये संकल्प भी मेरे पास पहुंच रहा है कि सभी बच्चे सेवा द्वारा बाप को प्रत्यक्ष करना चाहते हैं।
जी। बिल्कुल। हम्म।
फिर बाबा ने बताया कि बाबा देखते कैसे हैं, तो बाबा कहते हैं मेरी देखने की स्पीड इतनी तेज है, जैसे आपने स्विच ऑन किया है ना, तो वो होती है जिसको कहते हैं साउंड की स्पीड।
हम्म। हम्म। हम्म।
टीवी में आवाज़ आता है, रेडियो में आवाज़ आता है, और एक होती है साउंड की स्पीड से भी तेज स्पीड।
हम्म।
सबसे ज़्यादा बड़ी स्पीड कहते हैं लाइट की स्पीड।
लाइट की स्पीड होती है।
लाइट की स्पीड से भी तेज संकल्प की स्पीड है।
हाँ, हाँ।
लाइट को तो फिर भी सूर्य से धरती पर आने में एक मिनट कुछ सेकंड लगते हैं, और संकल्प में आप संकल्प किया और वहाँ पहुँचे तो संकल्प की स्पीड से बाबा सारे विश्व का चक्कर लगा लेता है।
लगते हैं। क्या पहुंचा है।
तो हमें भी बताया, आप भी किसी जगह तेज से तेज पहुंचना हो, रास्ते में बिना रुकावट के पहुंचना हो, तो संकल्प की स्पीड रखो।
हाँ।
अब होता क्या है कि संकल्प में भी विघ्न आ जाता है।
हम्म।
स्पीड हमने संकल्प की पकड़ी, लेकिन रास्ते में अगर संकल्प कमज़ोर है, या संकल्प के ऊपर कोई प्रभाव है पास्ट का, कोई और बीच में आ जाता है, तो संकल्प इधर उधर हो जाए, ढीला हो जाता है, खुद ही आता है, पता नहीं मैं पहुंचू कि ना पहुंचू, ढीला ढीला हो जाता।
हाँ। हम्म। तो इधर उधर चले जाते हैं। हाँ, शक आ जाता है, राइट। Bapdada देख रहे हैं कि हर स्थान के बच्चे क्या-क्या कर रहे हैं।
हम्म, हाँ,
जैसे आज के दिन सबको एक ही सेवा की धुन लगी हुई है।
हम्म,
हर एक की बुद्धि में प्रत्यक्षता का झंडा लहरा रहा है कि विश्व में यह झंडा लहराए।
हाँ,
सबके हृदय में Bapdada बस रहे हैं और यही पुरुषार्थ प्रैक्टिकल में ला रहे हैं कि सभी कैसे दिल चीर कर दिखाएं कि बाप हमारे दिल में है।
हम्म, हम्म, हाँ,
इस समय का सबका रूप यादगार में गाए हुए सेवक हनुमान के मिसल है।
हम्म। हनुमान ने दिल चीर के दिखाया था ना कि उसके दिल में राम है।
दिखाया था, राम है। कोई संकल्प के तीर लगा रहे हैं, श्रेष्ठ संकल्प से वायुमंडल द्वारा बाप को प्रत्यक्ष करे।
हम्म,
कोई अपने मुख के स्नेही और शक्तिशाली बोल से बाप को प्रत्यक्ष करने में लगे हुए हैं।
हम्म, हम्म,
ऐसा दृश्य याद और सेवा के बैलेंस का Bapdada देख रहे हैं।
हम्म, हम्म,
स्नेह भी आज संपूर्ण रूप में इमर्ज है और शक्ति स्वरूप भी आज सेवा अर्थ इमर्ज रूप में है।
हम्म, हम्म।
आज के इस दिन के समान सदा याद और सेवा के बैलेंस में रहना।
अब बाबा ने देखिए स्नेह और शक्ति दो शब्द यूज किए हैं, तो स्मृति से स्नेह से ही होती है, और जो समर्थी है उस, उसका मतलब शक्ति है।
हम्म, हम्म, वो शक्ति से है। हम्म, हम्म। यह 80 का वर्ष विशेष हर आत्मा को यथा योग्य वर्षा देने का वर्ष है।
हाँ,
सर्व तड़पती हुई आत्माओं को यथा योग्य तृप्त आत्मा बनने का वर्ष है।
हम्म,
विशेष इस वर्ष में याद और सेवा का बैलेंस रखना और सदा ब्लिसफुल रहना, साथ साथ सर्व आत्माओं को ब्लेसिंग देते रहना।
हम्म। अब देखिए ये तो बाबा ने बताया हुआ है कि बैलेंस से ब्लिस मिलता है।
हाँ,
तो खुद बच्चे जब स्नेह और शक्ति या स्मृति और समर्थी या याद और सेवा का बैलेंस रखेंगे तो ब्लिस मिलेगा।
हम्म, हम्म, हम्म। ब्लिस भी मिलेगा, ब्लेसिंग्स भी मिलेगा।
फिर, फिर बाबा कहता है नहीं, इस ब्लिस से अन्य को ब्लेसिंग दो।
हाँ, हम्म,
ये जो कहा है वर्षा देने का वर्ष है, नई आत्माओं को हम लोगों ने वर्षा दिलाना है।
हम्म, हम्म। जी।
तो इसलिए बाबा कहता है कि तुम्हारी जो ब्लेसिंग होगी उसके आधार पर ब्लिस होगी, उसके आधार पर उनको ब्लेसिंग दो।
हम्म। सर्वात हम्म। सर्वात्मा। इस वर्ष का संगठित रूप का विशेष स्लोगन है, स्व के प्रति और सर्व के प्रति सदा विघ्न विनाशक बनना।
हाँ। हम्म। हाँ।
उसका सहज साधन है क्वेश्चन मार्क को सदा के लिए विदाई देना और फुल स्टॉप द्वारा सर्व शक्तियों का फुल स्टॉप करना। इस वर्ष की विशेष सर्व विघ्न प्रूफ चमकीली फरिश्ता ड्रेस सदा पहन कर रखना।
रूप। अब ये बाबा ने बहुत ही विशेष बात कही है कि फुल स्टॉप लगाना मैंने शक्तियों का फुल स्टॉक भरना।
हम्म, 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 भरना।
अगर हम फुल स्टॉप नहीं लगाते तो हमारी शक्तियाँ या वेस्ट जा रही हैं या साधारण तौर पर यूज़ हो रही हैं, वो जमा नहीं होंगी।
भरेगी नहीं। हाँ।
तो फुल स्टॉप में, बिंदु में सारी शक्तियाँ जमा, मैंने कोई भी शक्ति व्यर्थ ना जाए, कोई भी शक्ति ज़्यादा उपयोग ना हो, कोई भी शक्ति साधारणता में ना जाए, जिसको जो उसकी वर्थ है उसमें लगे।
हम्म।
तो बहुत अच्छा स्लोगन है, फुल स्टॉप लगाने से शक्तियों का फुल स्टॉक भर सकता है।
हम्म। हम्म। फुल फुल स्टॉप जो मिट्टी की ड्रेस नहीं पहनना और सदा सर्व गुणों के गहनों से सजे रहना।
हम्म। सजे।
विशेष आठ शक्तियों के शस्त्र से सदा अष्ट शक्ति शस्त्रधारी संपन्न मूर्ति बनकर रहना।
अब देखिए, दागदार ड्रेस हो और कोई ज्वेलरी पहने अच्छा ही नहीं लगेगा।
हम्म हम्म। फिर बाबा ने कहा, सदा कमल पुष्प के आसन पर अपने श्रेष्ठ जीवन के पांव रखना। और क्या करेंगे? हाँ, तो बाबा ने जैसे इस वर्ष को कैसे मनाना है, विघ्न विनाशक बनना, उसकी विधि बताई, क्वेश्चन मार्क नहीं, फुल स्टॉप, और फिर ड्रेस भी ऐसा और गहने, अष्ट शक्तियों के शस्त्र और कमल पुष्प के आसन पर पांव रखना।
हम्म। सुनो। हाँ, सब शिक्षाएं दी है ना।
जी। फिर बाबा ने कहा, खुशबूदार बनो, खुशबू फैलाओ। रोज अमृत वेले विश्व वरदानी स्वरूप से विश्व कल्याणकारी बाप के साथ कंबाइंड रूप बन विश्व वरदानी शक्ति और विश्व कल्याणकारी शिव, शिव और शक्ति कंबाइंड रूप से मनसा संकल्प व वृत्ति द्वारा वायब्रेशन की खुशबू फैलाना। जैसे आजकल के स्थूल खुशबू के साधनों से भिन्न भिन्न प्रकार की खुशबू फैलाते हैं, कोई गुलाब की खुशबू, कोई चंदन की खुशबू, ऐसे आप द्वारा सुख, शांति, शक्ति, प्रेम, आनंद की भिन्न भिन्न खुशबू फैलती जाए।
रोज अमृत वेले भिन्न भिन्न श्रेष्ठ वायब्रेशन के फाउंटेन के मुआफिक आत्माओं के ऊपर गुलाबाशी डालना, सिर्फ संकल्प का ऑटोमेटिक स्विच ऑन करना, यह तो आता है ना, क्योंकि आज के विश्व में अशुद्ध वृत्ति की बदबू बहुत है। उनको खुशबूदार बनाओ। समझा इस वर्ष में क्या करना है?
सारी बाबा ने सूक्ष्म मशीनरी बता दी।
हाँ जी, इस वर्ष में आजकल के गवर्नमेंट की इलेक्शन हुई है और पांडव क्या करेंगे? इस वर्ष में जो भी पुराने और नए सर्विस के भिन्न भिन्न साधन है, उनको तन मन धन समय आदि जो भी है सब लगाकर फाइनल सर्व आत्माओं में से सिलेक्ट करो कि कौन सी आत्माएं मुक्ति के वर्षे के योग्य है और कौन सी आत्माएं जीवन मुक्ति के योग्य है। जो जिसके योग्य है उनको वैसा ही संदेश दे फाइनल करो।
यानी बाबा ने उस वर्ष में इलेक्शन हुआ होगा उसका भी एग्जाम्पल दिया।
हम्म, हम्म,
जैसे वो सारी टाइम और एनर्जी लगा के इलेक्शन में लड़ते हैं, जीतते हैं, आप भी अपना सब कुछ जो है ये लगा करके आत्माओं में से सिलेक्ट करो कि कौन सी आत्मा किस वर्ष की है।
हम्म, जी। किस वर्ष के योग्य है। अभी सेवा की फाइल फाइनल करो। जैसे फाइल के हर कागज में ऑफिसर अपनी सही करके संपन्न करके आगे बढ़ाता है, तो आप सब सेवाधारी हर आत्मा पर मुक्ति व जीवन मुक्ति की साइन करो।
हम्म, हम्म, हम्म,
फाइनल की स्टैंप लगाओ तो फाइल संपूर्ण हो जाएगी। समझा इस वर्ष में क्या करना है?
हम्म,
सिलेक्शन की मशीनरी तेज करो, देखेंगे कितने में फाइल तैयार करते हो। पहले विदेश फाइल तैयार करता है या देश? जिसको जिस धर्म में जाना है स्टैंप लगा दो।
हम्म, आ,
आज Bapdada चारों ओर के सर्वस्नेही और सेवाधारी बच्चों को याद प्यार दे रहे हैं। आज के दिन तन से भले भिन्न भिन्न स्थानों पर है, लेकिन मन से बाप को प्रत्यक्ष करने की धुन के कारण बाप के तरफ ही मन मना भव है।
ऐसे सदा स्नेह और सेवा में अविनाशी रहने वाले, सदा बाप की सेवा में तत्पर रहने वाले, प्रत्यक्षता का झंडा लहराने वाले सर्व विजयी बच्चों को याद प्यार और नमस्ते। उसके बाद दादी जानकी जी लंदन जा रहे हैं तो Bapdada से छुट्टी लेने के लिए जानकी दादी को तख्त पर अपने बाजू में बिठाया बाबा ने। Bapdada को भी मुरब्बी बच्चों का रिस्पेक्ट रखना होता है, इसलिए Bapdada बधाई देते हैं, न कि विदाई।
हम्म।
वैसे तो यह मस्त फकीर है।
हाँ।
विश्व की परिक्रमा बाप बच्चों के साथ साकार द्वारा भी करते हैं। वैसे तो सेकंड में विश्व परिक्रमा लगाते हैं, लेकिन साकार रूप में बच्चों द्वारा सेवा की परिक्रमा लगाते हैं। बाप को विश्व की परिक्रमा अर्थात सेवा की परिक्रमा दिलाने के लिए जा रही हूँ। इस वर्ष की विशेषता चक्रवर्ती भव। आगे आगे बाप होंगे, पीछे पीछे आप होंगे। आप बाप को परिक्रमा लगवाएगी, वह बाप आपको परिक्रमा साथ साथ दिलाएंगे। फिर बाबा कहे, आज मीठी दीदी Bapdada के सन्मुख आकर बैठी है, मनमोहिनी दीदी। आज वतन में सभी बच्चे स्नेह से तो पहुंचे ही थे, लेकिन आज के समर्थी दिवस मनाने के लिए सेवा में गई हुई श्रेष्ठ आत्माएं भी पहुंची।
हम्म।
उनकी भी रूह रूहान बड़ी अच्छी थी। वे अपने विश्व सेवा के वंडरफुल पार्ट को देखते हुए हर्षित हो रही थी।
एडवांस पार्टी।
हाँ, कि भिन्न शरीर से विश्व सेवा का अलौकिक राजयुक्त पार्ट कौन सा है।
हम्म।
Bapdada सुना रहे थे, विश्व की पतित पावनी सरस्वती नदी का गायन ही है गुप्त सेवाधारी।
हम्म।
गंगा और जमुना प्रसिद्ध है साकार में, लेकिन सरस्वती की सेवा गुप्त रूप में भी दिखाई है और प्रख्यात में सितारधारी यादगार रूप में भी है और गुप्त रूप में गुप्त नदी के रूप में यादगार है।
हाँ।
दोनों ही पार्ट वंडरफुल है, गुप्त नदी और गुप्त रूप में पार्ट उसका। जहां जीत वहां जन्म, कोई राज्य की जीत नहीं, लेकिन जन्म द्वारा विकारों पर जीत हो जाती है।
हम्म।
माना वो आत्मा ने जहां जन्म लिया वो माँ बाप विकारों पर जीत प्राप्त कर लेते हैं। जहां जन्म वहां जीत है।
हम्म।
न कि जहां जीत वहां जन्म।
हम्म।
यह जो थोड़ा बहुत गायन है वही प्रैक्टिकल में पाठ तो चलना ही है।
देखिए कितना अच्छा बाबा ने बताया। लोग ये समझते रहे हैं कि जहाँ जीत है यानी जो कोई राजा वगैरह उसके घर में जन्म लेंगे, ऐसा नहीं है, बल्कि इनके जन्म लेने से विकारों पर जीत पा करके वो लोग भी सतयुग के अधिकारी बनेंगे,
हम्म। हम्म। अधिकारी बन जाएंगे। अब यह विशेष सेवाधारी समय का और साकार सेवाधारियों के सेवा की पाठ समाप्त हो, तब नए राज्य की लेन देन के वंडरफुल पार्ट की आदि हो।
क्योंकि अगर यहाँ जीत वहाँ जन्म हो तो कलयुग के तो राजे भी पतित ही हैं ना, सेठ भी पतित हैं, बिजनेसमैन भी पतित हैं, उनके पास जन्म लेने का तो कोई मतलब नहीं ना।
हम्म। हम्म।
उनके घर जन्म लेकर उनको पावन बनाना ये है, जहाँ जन्म वहाँ जीत, क्योंकि सतयुग में असली जाना है सबको।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। तो एडवांस का ग्रुप, उसमें भी जो विशेष नामी गिरामी आत्माएं हैं उनका संगठन बहुत मजबूत है।
हम्म, हम्म, हाँ,
श्रेष्ठ जन्म, फर्स्ट जन्म दिलाने के लिए धरनी तैयार करने का वंडरफुल पार्ट इन आत्माओं द्वारा तीव्र गति से चल रहा है।
हम्म,
जैसे विनाशकारी बटन दबाने के लिए रुके हुए हैं, वैसे दिव्य जन्म द्वारा स्थापना कराने के निमित्त बनी हुई एडवांस सेवा की पार्टी टचिंग करने के लिए, मैसेज देने के लिए, प्रत्यक्षता करने के लिए रुकी हुई है। वह तो संबंध के स्नेह से प्रत्यक्ष करेंगे। यह भी विचित्र कहानियों के रूप से स्थापना के जन्म का पाठ नूंदा हुआ है। पहले कृष्ण, पीछे राधे होगी। तो जन्म स्थान और उनकी स्थिति दोनों का संपूर्ण कार्य समाप्त कर पीछे जन्म होगा राधे का। कृष्ण का पहले होगा, पीछे राधे का हो। जैसे यहाँ भी सेवा के भिन्न भिन्न रूप में जन्म स्थान और स्थिति तैयार करने का भी वंडरफुल पार्ट है। जैसे यहाँ भी कारोबार के निमित्त जगत अम्बा के क्षेत्र में पहले जगत अम्बा धरनी बनाने गई और फिर बाप गए, ऐसे जगत अम्बा और मुरब्बी बच्चा विश्व किशोर साथी सामना करने वाले थे, मैदान पर आगे सेवा में आने वाले रहे।
हम्म,
वैसे ही अभी भी भिन्न रूप के कार्य के संस्कार वही है, माना एडवांस में जाने वाले।
हम्म,
दोनों स्थापना के जन्म की कहानी में हीरो पाठधारी है। गर्भ महल तैयार करा रहे हैं।
यहाँ भी तो कारोबार के निमित्त, कारोबार में निमित्त दोनों मूर्तियां रही, तो यह महल तैयार करने वाले भी ऐसे पावरफुल चाहिए। यहाँ स्थापना की तैयारी की और फिर वहां आप सबके लिए जो विशेष अष्टरत्न है उनके लिए तैयारी कर रहे हैं, महल तैयार कर रहे हैं। जब तैयारी हो तब तो आत्माएं वहां जाएगी ना। तो अब अपवित्र सृष्टि में पवित्र महल तैयार करना कितना श्रेष्ठ कार्य करना पड़े। ऐसी पावरफुल आत्माएं चाहिए जो यह पावरफुल कार्य कर सके।
हम्म।
ऐसी वैसी नहीं कर सकती है। वह भी डेट पूछ रहे हैं, किस डेट तक महल तैयार चाहिए, डेट बताओ।
हम्म।
वह तो कहते हैं साकार सेवा का पार्ट समाप्त होगा तब हमारे कार्य की आदि होगी। इनकी अंत हमारी आदि, पहले अंत होगी तब तो फिर आदि होगी। तो सेवा के पार्ट की समाप्ति की डेट कौन सी है? वही डेट फिर राज्य के जन्म की होगी। सुना उनकी रूहान। वैसे तो सब आत्माएं इमर्ज थी, लेकिन उनके भी ग्रुप्स हैं। अच्छा, ओम शांति।